हाय दोस्तों, T for channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप अपना फेसबुक अकाउंट का Password Bhul जाते हैं तो आप उसमें Login कैसे कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं भी फेसबुक अकाउंट का Password Bhul गया है, तो चलिए हम कैसे हम इसमें Login करेंगे हमने फेसबुक अकाउंट में। अगर आप अपना Password Bhul जाते हैं तो उस trick को हम इस वीडियो से सीख लेते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको फेसबुक एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने अगर आप लॉग आउट हो जाते हैं फेसबुक से तो इस तरीके से फेस पेज खुलता है। तो मैं ये Password ही भूल गया हूँ, क्योंकि जब आप Login करते हैं तो वहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी, जिस ईमेल आईडी से आपने अकाउंट बनाया था उसको, और फिर नीचे Password डालने का ऑप्शन रहता है, जैसे कि आप देख रहे हैं फ़ोन नंबर या ईमेल और फिर नीचे Password डाल के आपको Login करना होता है। तो मैंने अपना Password Bhul गया है। तो अगर आप अपना भी Password भूल चुके हैं तो आपको क्या करना है, आपको नीचे एक ऑप्शन मिलता होगा Forgot password का। तो ये जो Forgot password का ऑप्शन है इसमें हमको क्लिक करना होता है। जैसे दोस्तों Forgot password में क्लिक करेंगे, यहाँ पे बोल रहा है कि allow Facebook to access your contacts, तो यहाँ पे अलाउ कर देंगे और फिर से नीचे आपको अलाउ कर देना है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे आपको ऊपर में आपको एंटर your phone number लिख करके आ रहा है। तो अगर आपने फ़ोन नंबर से बनाया है तो फ़ोन नंबर एंटर करेंगे। अगर आपने ईमेल आईडी से बनाया है तो यहाँ पे नीचे ऑप्शन है search by your email instant, यानी कि ईमेल आईडी से आपने अगर अकाउंट बनाया है तो आपको इसमें क्लिक करके यहाँ पे ईमेल आईडी डालने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने फ़ोन नंबर से बनाया था, इसलिए हमको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, अपना मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा। तो चलिए अपना फ़ोन नंबर यहाँ पे फटाफट डालते हैं। और ध्यान दीजिएगा, अगर आपको अकाउंट नहीं मिल रहा है तो वन बाई वन करके जितने भी नंबर आपके घर में है उन सबको यहाँ पे वन बाई वन करके आपको डाल लेना है। तो चलिए पहले मैं फटाफट अपना नंबर डाल लेता हूँ। तो जैसे कि देख रहे हैं हमने अपना नंबर डाल दिया। अब यहाँ पे नंबर डालने के बाद आपको फाइंड योर अकाउंट में क्लिक करना है। जैसे आप नंबर डालने के बाद फाइंड योर अकाउंट में क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे बोल रहा है कि सेंड कोड वाया एसएमएस, यानी कि एसएमएस के थ्रू आपको इस नंबर पे कोड सेंड किया जाएगा। तो यहाँ पे कंटिन्यू नीचे ऑप्शन है, इसमें हम क्लिक कर देंगे और यहाँ पे अब कोड हमें सेंड किया जाएगा फेसबुक की तरफ से। तो उस कोड को आपको यहाँ पे एंटर करना है। अगर आपके मोबाइल में सिम लगा हुआ रहेगा तो खुद ब खुद ये वेरीफाई कर लेगा। तो जैसे कि मैंने मेरा कोड सिम लगा हुआ था इसलिए मुझे कोड डालने की ज़रूरत नहीं पड़ा और ऊपर में कोड आ चुका था। तो चलिए यहाँ पे यहाँ पे बोल रहा है कि you can log out of your account from anywhere is might be open. तो यहाँ पे कीप मी Login रहने देता हूँ और यहाँ पे कंटिन्यू में हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे बोल रहा है कि क्रिएट अ न्यू Password, यानी कि आपको एक अपना नया Password बनाने के लिए बोल रहा है। You will use this password to access your account, यानी कि इस Password को आपको यूज़ यूज़ करने के लिए इस अकाउंट को आपको इस पासवर्ड को डालना पड़ेगा। और enter the combination of the list at least six number, यानी कि इसमें कम से कम जो पासवर्ड बनेगा वो सिक्स नंबर का रहेगा, जिसमें लेटर्स आपको यूज़ करना है, लेटर और एंड पंक्चुएशन मार्क्स, यानी कि कॉमा, हैशटैग और या फिर और भी कुछ आप नंबर्स यूज़ कर सकते हैं। आप मतलब आपको पासवर्ड स्ट्रॉन्ग बनाना है, ये नहीं कि one two three four five six ऐसे डाल दिया पासवर्ड, ये सब नहीं, बल्कि उसमें आपको कुछ लेटर, कुछ सिम्बॉल्स, कुछ हैशटैग, कुछ कॉमा वगैरह डाल के आपको पासवर्ड को स्ट्रॉन्ग बनाना है। तो चलिए फटाफट यहाँ पे मैं पासवर्ड बना लेता हूँ। तो हमने अपने यहाँ पे पासवर्ड बनाया, उसके बाद कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। जैसे आपको कंटिन्यू में क्लिक करेंगे, आप यहाँ से बोर्ड आए कि रिमेंबर your password, यानी कि इस पासवर्ड को आप अपना याद रखें। मैं ओके में क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं अब अपने फेसबुक अकाउंट में लॉगिन हो रहा हूँ। तो यहाँ पे देख रहे हैं मेरा नाम वगैरह आ चुका है। अब यहाँ पे ओके में हम नीचे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इन्फॉर्मेशन सेव हो गया। अब हमने पे अपने फेसबुक अकाउंट में लॉगिन हो चुके हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने फेसबुक अकाउंट में लॉगिन हो सकते हैं अगर आपने पासवर्ड भूल गया है। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।